हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपनी हिंदी व्याकरण की कक्षा में अपना द्वितीय अध्याय पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है Varnmala. Varnmala को इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स कहा जाता है। जैसे आप लोग इंग्लिश भाषा में, अंग्रेज़ी भाषा में ए बी सी डी पढ़ते हैं, आप जानते हैं अंग्रेज़ी भाषा में 26 वर्ण होते हैं, 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं। उसी प्रकार हमारे हिंदी भाषा में भी 44 यानी कि 44 वर्ण होते हैं, जिनके बारे में आज हम इस अध्याय में पढ़ेंगे। किसी भी भाषा को लिखने समझने के लिए Varnmala के विषय में पूर्ण जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। मुख से उत्पन्न ध्वनियाँ ही वर्ण कहलाती हैं। इसका क्या अर्थ हुआ? जैसे मैं कुछ बोल रही हूँ तो बोलने में, हर शब्द को बोलने में कुछ विशेष ध्वनियों का प्रयोग होता ही है। इन्हीं ध्वनियों को वर्ण कहा जाता है। जैसे कि आप प्रथम चित्र में क्या देख रहे हैं? आप देख रहे हैं यहाँ प्रथम चित्र में मोर का चित्र दिया गया है। आप इसे देखेंगे तो यहाँ हमें मोर दिखाई दे रहा है। मोर को लिखने में हमें चार प्रकार की ध्वनियों का प्रयोग करना पड़ता है। मोर में म, ओ, र, अ, यानी हमें चार ध्वनियों का संयम करना पड़ता है, संयोग करना पड़ता है, जिससे एक शब्द बनता है मोर। इसी प्रकार हम अगर बात करते हैं घर की, घर को लिखने में हमें फिर से चार ध्वनियों का प्रयोग करना पड़ता है। घ प्लस अ प्लस र प्लस अ, यानी चार ध्वनियां मिलकर घर शब्द बनाती हैं। अगर हम अलग तीसरे चित्र की बात करें, यहाँ दिखाया गया है कलश और चौथे चित्र में दिखाया गया है बरगद। तो कलश को लिखने में हमें कितनी ध्वनियों का प्रयोग करना पड़ेगा? कलश को लिखने में हमें छह ध्वनियों का प्रयोग करना पड़ेगा और बरगद को लिखने में हमें आठ ध्वनियों का प्रयोग करना पड़ता है। जैसे कलश लिखने के लिए क प्लस अ, ल प्लस अ, श प्लस अ, ये बनता है कलश। अब हम बनाते हैं बरगद। बरगद लिखने में हमें आठ ध्वनियां प्रयोग करनी पड़ती हैं। वे ध्वनियां कौन सी हैं देखिए जरा। ब प्लस अ, र प्लस अ, ग प्लस अ, the plus अ, बरगद। ये छोटी छोटी ध्वनियां जिन्हें और अधिक छोटा नहीं किया जा सकता, वही वर्ण कहलाते हैं। इन्हीं छोटी ध्वनियों को जब हम लिखकर प्रकट करते हैं उन्हें हम वर्ण कहते हैं। वर्ण को एक और नाम से भी जाना जाता है, जिसे बोला जाता है अक्षर।
अगर हम वर्ण को परिभाषित करना चाहें तो उसे किस प्रकार परिभाषित किया जाएगा, अब हम आपको वह बताते हैं। भाषा की सबसे छोटी ध्वनि के लिखित रूप को वर्ण कहा जाता है। यानी किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसे और अधिक छोटा टुकड़ों में नहीं तोड़ा जा सकता, वह वर्ण कहलाता है। इसके लिखित रूप को हम वर्ण कहते हैं अथवा अक्षर कहते हैं। वर्ण के प्रकार के बारे में अगर हम बात करें तो हिंदी भाषा में वर्ण के दो रूपों को बताया गया है, जिसका नाम है स्वर और व्यंजन। तो इसका अर्थ यह हुआ कि वर्ण हमारी हिंदी भाषा की Varnmala में वर्ण के दो प्रकार हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर क्या होते हैं, व्यंजन क्या होते हैं, दोनों में क्या अंतर है, इसके बारे में हम आगे पढ़ते हैं। स्वर वह छोटी इकाई होती है जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जा सकती है, जैसे कि अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये सभी हमारे ग्यारह स्वर हैं। हिंदी भाषा में ये सभी हमारे ग्यारह स्वर हैं। अभी आपने स्वरों के बारे में जाना, हमारी हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर हैं। अब हम बात करते हैं व्यंजनों की। हिंदी की Varnmala में तैंतीस व्यंजन हैं, इनकी कुल संख्या तैंतीस है, जिसमें हम कहते हैं कि इनके अंदर सभी के अंदर अ मिला रहता है। यदि हम इन्हें स्वतंत्र रूप से लिखना चाहें तो नहीं लिख पाएंगे, बिना स्वरों की सहायता के व्यंजनों को कभी भी नहीं लिखा जा सकता। जैसे आपने अभी पीछे पढ़ा था कलश, क जमा अ, ल जमा अ, श जमा अ, यानी कलश को लिखने में हमें तीन स्वर और तीन व्यंजनों का प्रयोग करना पड़ा। हर व्यंजन में जब हम क बोलते हैं, ख बोलते हैं, सभी के अंदर अ मिला होता है। जैसे कि यदि हम लिखें क, तो यह क जमा अ, इसे मिलाकर ही क बनेगा, अथवा इसके अलावा हम क नहीं बोल पाएंगे। इसी प्रकार सभी व्यंजनों में अ मिला हुआ होता है। आप देख रहे हैं क, ख, ग, घ, ण, हमारे जो कुल संख्या है व्यंजनों की तैंतीस, इन्हें किस प्रकार बोला जाता है ये मैं आपको बताती हूँ। ये है, प्रथम होता है कवर्ग। कवर्ग यानी क से आरंभ होगा, ञ पर खत्म होगा, क ख ग घ ञ। दूसरा जो भाग है हमारा वह कहलाता है चवर्ग। च से आरंभ होगा, ञ पर खत्म होगा, च छ ज झ ञ। तीसरा होता है टवर्ग। ट से आरंभ होगा, ण पर समाप्त होगा, ट ठ ड ढ ण, ट ठ ड ढ ण। नेक्स्ट होता है तवर्ग।
तवर्ग में त से आरंभ करते हैं, न पर समाप्त करते हैं। इसमें जो व्यंजन प्रयोग किए जाते हैं तवर्ग में वे हैं त, थ, द, ध, न। इन सभी व्यंजनों में मैं आपको फिर से बता रही हूँ कि अ मिला हुआ है, तभी इन्हें इस प्रकार से बोला जा रहा है। अगला जो वर्ग है वह है हमारा पवर्ग। पवर्ग में प, फ, ब, भ, म ये सभी व्यंजन प्रयुक्त होते हैं। फिर आते हैं हमारे य, र, ल, व, श, श, स, ह। ये हमारे कुल मिलाकर 33 व्यंजन हैं। Varnmala में कुल 11 स्वर होते हैं, 33 व्यंजन होते हैं। तो कुल मिलाकर हमारी हिंदी Varnmala में 44 वर्ण होते हैं। तो यदि हम Varnmala को परिभाषित करना चाहें तो क्या कहा जाएगा? इस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है, वर्णों का क्रमबद्ध समूह Varnmala कहलाता है। जैसे इंग्लिश में A B C D, A से लेकर जेड तक होता है, उसे हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट का नाम देते हैं। इसी तरह से हिंदी अल्फ़ाबेट्स यानी Varnmala को जब हम क्रमबद्ध रूप से लिखते हैं, यानी अ से आरंभ करते हैं, अ आ ई ई, ये सभी स्वर लिखे जाएंगे। उसके बाद क ख ग लिखा जाएगा, ह पर समाप्त होगा। इन सबको मिलाकर जब हम क्रमबद्ध रूप से लिखते हैं, क्रमबद्ध रूप जब भी होगा उसे बोला जाएगा हिंदी Varnmala. कुछ अन्य वर्ण भी हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं जो ना तो स्वर होते हैं न व्यंजन होते हैं। ये विशेष रूप से प्रयोग किए जाते हैं जिसमें कुछ विशेष ध्वनियों का संयम होता है, जैसे कि च। ये संयुक्त व्यंजन होते हैं जिसमें संयुक्त यानी मिलाकर प्रयोग किया जाता है। क और श, इन दोनों ध्वनियों को जब मिलाया जाएगा तो बनेगा क्ष। इसमें एक विशेष बात यह है कि स्वर में व्यंजन नहीं मिलाया गया, व्यंजन में व्यंजन मिलाया गया है। यदि व्यंजन में व्यंजन को मिलाकर एक नई ध्वनि प्रयोग की जाएगी उसे बोला जाएगा, दो व्यंजनों को मिलाकर जो बोला जाएगा उसे बोलते हैं हम संयुक्त व्यंजन, यानी दो व्यंजनों का मिलान जिसे बोला जाएगा संयुक्त व्यंजन। जब हम त्र लिखना चाहते हैं तो त जमा र, त्र। ज्ञ, ज्ञानी वाला ज्ञ आप जानते हैं सभी, तो ज्ञ लिखने के लिए हमें ज और ईय, ज और ईय को मिलाकर ज्ञ बनेगा। और श्र, श्रमिक लिखने के लिए जो आप प्रयोग करते हैं श्र, श्रवण कुमार लिखने के लिए, श्रमित लिखने के लिए जो आप श्र प्रयोग करते हैं वो दो व्यंजन कौन-कौन से हैं? श जमा र, इन दोनों को मिलाकर श्र बनता है। तो इस प्रकार हमारी हिंदी भाषा में अभी हमने जाना संयुक्त व्यंजनों के बारे में। अब हम देखते हैं कुछ और वर्ण भी होते हैं जिन्हें हम अतिरिक्त व्यंजन बोलते हैं। इन्हें किस प्रकार बनाया जाता है? जो हमारा हिंदी वर्ण है, हिंदी व्यंजन है ड, डमरू वाला ड, उसके नीचे यदि हम बिंदी लगा देते हैं इसे बोलते हैं ड़। जैसे कि इसका हम प्रयोग कर सकते हैं सड़क के अंदर। कभी भी अतिरिक्त व्यंजन का प्रयोग किसी भी शब्द के आरंभ में नहीं होता, ये हमेशा बीच में प्रयोग किए जाते हैं। इसी तरह से हिंदी भाषा का ढ, ढक्कन वाला ढ, यदि उसके नीचे बिंदी लगा दी जाती है तो उसे बोलते हैं ड़। जैसे पढ़ाई, पढ़ाई में ढ का प्रयोग ना करके हम ढ़ का प्रयोग करते हैं, इसे बोला जाएगा पढ़ाई, पढ़ाई। जैसे कि ड़ को भी हमने शब्दों के प्रारंभ में प्रयोग नहीं किया, इसी प्रकार ढ़ का प्रयोग भी शब्दों के प्रारंभ में नहीं किया जाता, बीच में कहीं भी प्रयुक्त हो सकते हैं। इसके अलग-अलग उदाहरण आप खुद भी अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं। हमारी हिंदी भाषा में संयुक्त व्यंजन और अतिरिक्त व्यंजन, इनके अतिरिक्त दो और वर्ण हैं जिन्हें स्थान दिया गया है, जिन्हें बोला जाता है अनुस्वार और विसर्ग। अनुस्वार को किस तरीके से लिखा जाता है? अंग। विसर्ग को अह, विसर्ग को बोला जाता है अह। इसका प्रयोग कैसे करते हैं? जैसे हमें बोलना है अंगूर। अंगूर को लिखने के लिए सबसे पहले हम अनुस्वार का प्रयोग करते हैं, अंगूर। और क्या लिख सकते हैं? अंगीठी। अंगूर और अंगीठी, ऐसे शब्द लिखने के लिए हमने अंग यानी अनुस्वार का प्रयोग किया। अब हम बात करते हैं विसर्ग की। विसर्ग अह, इसे लिखने के लिए जैसे हम लिखते हैं प्रातः। जब हम प्रातः लिखते हैं या नमः लिखते हैं, इनके अंत में हम अह न लिखकर उसके जो संकेत है, दो बिंदियां, उनका प्रयोग करते हैं। इसे बोला जाता है विसर्ग। यानी हमारी Varnmala में 44 व्यंजन, स्वर व्यंजन यानी 44 वर्ण, उसके अतिरिक्त 4 संयुक्त वर्ण, अतिरिक्त व्यंजन में 2 और अनुस्वार विसर्ग, ये सभी मिलाकर जब क्रमबद्ध रूप से लिखे जाते हैं उसे हिंदी भाषा की Varnmala, हिंदी अल्फ़ाबेट्स कहा जाता है। आशा करती हूँ आपको यह हिंदी Varnmala का अध्याय अच्छी प्रकार समझ आ गया होगा। अब हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।